तो आज हम बात करेंगे संस्टोन के बारे में नाम से स्टोन सूर्य क्रेह की टाकत को तरशाता है इसकी असली खुशुती सूर्य की रोश्uben में ही दिखाई देती है यह स्टोन में स्लार एनर्जी स्टोर रहती है यह स्टोन रॉयलिटी और पोजितिविटी का स्टोन है ज़िए आपके आसपास बहुत ज़्यादा negativity रहती है या आप बहुत ही negative पसंद हो तो आपको ये stone चलूर पहनना चाहिए ये stone आपके घर में money और wealth को खीच के लेके आता है अगर आपके self confidence की कमी है तो आपको ये stone चलूर पहनना चाहिए ये stone orange, yellow, red और brown shades में मिलता है इसके major sources है नौरवे, Greece, Russia और India Sunstone को पचानने का सबसे आसान तरीका है कि ये stone बहुत ज़्यादा चमकता है अब ये आप इसे अपने हाथ में लेकर चारो और घुमाएंगे तो आपको चमक दिखने को मिलेगी अब जानते हैं इस stone के benefits क्या है यदि आपके कुंडली में सूरे ग्रह कमजोर है और यदि आप Ruby stone नहीं पहन सकते तो आपको ये stone जरू पहनना चाहिए ये stone आपके अंदर leadership quality को बढ़ाएगा ये stone आपको नई तरीके से सोचने में मजबूर करेगा ये stone आपको depression से overcome करता है अगर आपको short problem या आपको muscle problem है तो आपको ये stone जलू पहनना चाहिए ये stone heart problems के लिए भी काफी पैदे मन stone है ये stone आपकी body में obesity और cholesterol को भी control करता है याने की मोटापे को भी control करता है ये stone आपको weight loss करने में काफी help करेगा ये stone आपके body के root चक्र को balance करता है याने के mood धारा चक्र को ये stone आपके अंदर negativity को बाहार निकालता है ये stone आप में confidence को बढ़ाता है यदि आप बहुत ही mood person है तो ये आपके mood को stable करेगा और आपको बहुत ही active person बना देगा यदि आपके आसपास ऐसे लोग रहते हैं जो आपके शरीर से उर्जा को हीचने का काम करते हैं तो ये stone आपकी energy को drain होने से बचा देगा ये stone आपके प्यार और महबबत के जिस्तों में भी निखार लाएगा तो आई आप जानते हैं कि ये stone किसे पहनना है और कैसे पहनना है ये stone सभी राशी और लगन के लोग पहन सकते हैं मगर जिन लोगों की कुंडली में सूर्ग रह खराफ्तिती में है वो अपनी कुंडली किसी विद्वान जोतिश को दिखा कर ही stone पहने इस stone को आप रवीवार को शुकरपक्ष में पहनेंगे इस stone को आप अपनी index और ring finger में पहनेंगे यानि की right hand की अंगूठे की बादवाली उंगली और सबसे छोटी वाली उंगली से बादवाली उंगली में इस stone को आप सोने पंचधातू और तामबे में पहनेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ऐसे आप चाहें तो आप इसे चांदी में भी पहन सकते हैं आप चाहें तो आप इसे रिंग पैंडेंट या बेस्लेट में भी पहन सकते हैं दोस्तो आज का ये वीडियो हम यही पर अंत्र करते हैं नमस्कार